अगर आपने अभी तक हमारे चैनल Brijkanya को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजिए और साथ में ही घंटी के निशान को दबाएँ।
दोस्तों, तंत्र क्रियाओं में कई प्रकार की वनस्पतियों का उपयोग किया जाता है। नाग केसर के फूल भी इनमें से एक है। तंत्र क्रियाओं में नाग केसर को बहुत ही शुभ वनस्पति माना गया है। तंत्र के अनुसार नाग केसर एक धनदायक फूल है। आइए जानते हैं नाग केसर के कुछ धन संबंधी ज्योतिषी उपाय। चांदी की एक छोटी सी ढक्कन वाली डिब्बी लें। इसमें नाग केसर और शहद भरकर शुक्ल पक्ष की रात को या अन्य किसी शुभ मुहूर्त में अपने गले या तिजोरी में रख दें। आपके धन में अचानक वृद्धि होने लगेगी। हर शुक्रवार को एक नाग केसर का फूल लें और इसकी पूजा करें। इसके बाद इसे एक साफ़ सफ़ेद कपड़े में लपेटकर अपनी दुकान के गले या अपने ऑफ़िस के कैश बॉक्स में रखें तो धन की आवक कभी कम नहीं होगी। किसी पूर्णिमा से शुरू कर अगली पूर्णिमा तक रोज शिवलिंग पर नाग केसर का फूल चढ़ाएँ। आखिरी दिन चढ़ाए गए फूल को अपने घर में ले आए। ये फूल धन संबंधी आपकी सभी समस्याओं को समाप्त कर देगा। व्यापार में हानि हो रही हो तो किसी शुभ मुहूर्त में निर्गुंडी, जो कि एक प्रकार की वनस्पति है, निर्गुंडी की जड़, नाग केसर के फूल और पीली सरसों के दाने एक छोटी पोटली में बांधकर दुकान के बाहर टांग दें, इससे व्यापार में वृद्धि होती है। नाग केसर के फूल, साबुत हल्दी, सुपारी, एक सिक्का, तांबे का टुकड़ा और चावल को कपड़े में बांधकर लक्ष्मी के सामने रखें और पूजा करें। बाद में इस पोटली को अपनी तिजोरी में रखें, इससे घर में बरकत बनी रहेगी। हिंदू शास्त्र, वास्तुशास्त्र और वैज्ञानिक दृष्टि से रात के समय की गई घर की साफ़ सफ़ाई वर्जित है। रात के समय घर का कचरा बाहर फेंकना भी अशुभ माना जाता है। ऐसा करने से स्वास्थ्य तो प्रभावित होता ही है, साथ ही घर परिवार की प्रगति में भी बाधाएँ उत्पन्न होती है। धन की देवी देवता को प्रसन्न करने के लिए हर व्यक्ति प्रयास करता है ताकि उनकी कृपा दृष्टि बनी रहे। उन्हें अपने घर में स्थान देने के लिए मकड़ी के जाले, कबाड़ और धूल मिट्टी को बाहर करें। तन मन को स्वस्थ रखने के लिए बेहद ज़रूरी है कि घर की सफ़ाई रहे। सकारात्मक ऊर्जा के लिए घर पूरी तरह साफ़ सुथरा होना चाहिए। सफ़ाई प्रकृति का मौलिक गुण है। उसका सही सही परिचय प्राप्त करना आवश्यक है। घर में हमेशा सुख, शांति, मान सम्मान और धन वैभव सहित सभी सुविधाएँ प्राप्त होती है। अगर घर साफ़ सुथरा होगा तो तन मन प्रफुल्लित रहेगा। गंदगी से भरपूर घर जहाँ व्यक्ति के स्वास्थ्य में नकारात्मकता का संचार करता है, वहीं घर में बरकत के लिए सबसे बड़ी बाधा उत्पन्न करता है।
घर में गंदगी फैली रहे, साफ़ सफ़ाई ना हो तो ऐसे घर में लक्ष्मी प्रवेश नहीं करती और कुबेर देव अपने साथ ही खजाने की चाबी वापस ले जाते हैं। प्रवेश द्वार पर घी और सिंदूर से ओम या स्वास्तिक का चिन्ह बनाएँ। क्या आप जानते हैं कि इसका क्या कारण हो सकता है? इसका एक कारण वास्तुशास्त्र है। आज हम आपको बता रहे हैं घर में कुछ खास चीज़ें रखने से वास्तु दोष कम होता है। जैसा कि हमने आपको बताया कि आपको मुख्य द्वार पर सिंदूर से ओम या स्वास्तिक का चिन्ह बनाना चाहिए और मैंने आपको बताया कि वास्तुशास्त्र के लिए ये सही होता है, इससे वास्तु दोष घर के जो है वो कम होते हैं। उसी तरह से अब हम आपको कुछ वस्तुओं यानी कि कुछ चीजों के बारे में बताने वाले हैं जिन्हें अगर घर में रखा जाए तो ये भी वास्तु दोष में कमी लाते हैं। सबसे पहले बात करते हैं बांसुरी की। बांसुरी श्री कृष्ण की बांसुरी दोस्तों, बांसुरी को वास्तु दोष दूर करने में बहुत ही खास माना गया है। इससे वास्तु दोष दूर होता है और धन पाने के योग बनने लगते हैं। अगली वस्तु है भगवान गणेश की नृत्य करती हुई प्रतिमा। धन लक्ष्मी की परेशानियों को दूर करने के लिए नृत्य करती हुई गणेश प्रतिमा घर में रखना बहुत ही शुभ माना जाता है। घर के मंदिर में रखे लक्ष्मी और कुबेर की प्रतिमा भी आपको शुभ फल देती है। धन धान्य पाने के लिए देवी लक्ष्मी के साथ घर में भगवान कुबेर की मूर्ति या तस्वीर रखना भी ज़रूरी है। स्थायी धन लाभ पाने के लिए घर में देवी लक्ष्मी और भगवान कुबेर दोनों की पूजा की जानी चाहिए। शंख भी आप अपने घर में रखें माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए। शास्त्रों के अनुसार जिस घर में पूजा स्थल में देवी लक्ष्मी के साथ शंख की स्थापना भी की जाती है और नियमित इसकी पूजा की जाती है, वहाँ देवी लक्ष्मी स्वयं निवास करती है। ऐसे घर में धन संबंधी परेशानी कभी नहीं आती। एकाक्षी नारियल, जी हाँ दोस्तों, नारियल को श्रीफल भी कहा गया है। जिस घर में एकाक्षी नारियल रखा जाता है और इसकी नियमित पूजा होती है, वहाँ कभी धन धान्य की कमी नहीं होती। अगर आपको लगता है कि आप जी तोड़ मेहनत कर रहे हैं, उसके बावजूद आपको आर्थिक समस्या या असफलता का मुँह देखना पड़ता है, तो इसका क्या कारण हो सकता है? आपके मन में ये प्रश्न ज़रूर आता होगा, बार बार आता होगा। दोस्तों, इसका कारण है वास्तुशास्त्र के अनुसार आपके घर में लगे मकड़ी के जाले। वास्तुशास्त्र हमेशा कहता है कि घर में साफ़ सफ़ाई रखनी चाहिए। अगर आपके घर में मकड़ी के जाले हैं तो ये वास्तु दोष उत्पन्न करता है। ये घर में नकारात्मक ऊर्जा को बढ़ाने के साथ ही बीमारियों को भी न्योता देता है। घर के सदस्यों में हमेशा आलस, स्वभाव में चिड़चिड़ापन, नकारात्मक विचार आते हैं तो इसका एक कारण मकड़ी का जाला हो सकता है।
पूजा घर को हमेशा पूर्व या उत्तर की दिशा में बनाना चाहिए। दक्षिण या पश्चिम में मंदिर बनाने या पूजा करने से लाभ नहीं मिलता। मंदिर के ऊपर या उसके आसपास बाथरूम नहीं होना चाहिए और मूर्तियों को कम से कम एक इंच की दूरी पर रखें, यानी कि एक इंच की दूरी मूर्तियों के बीच में होनी चाहिए। अगर किसी भगवान की दो मूर्तियाँ या तस्वीरें हैं तो उन्हें आमने सामने नहीं रखना चाहिए। सीढ़ियों के नीचे तहखाने और किचन में भी मंदिर को नहीं बनाना चाहिए। भगवान की तरफ़ या मंदिर की तरफ़ पैर रखकर नहीं सोना चाहिए। हिंदू धर्म में लोग अक्सर घर पर मंदिर बनाते हैं ताकि उन्हें कहीं बाहर ना जाना पड़े। बड़े बुज़ुर्गों को बाहर जाकर मंदिर में पूजा अर्चना करने में तकलीफ़ होती है तो वो लोग घर में ही पूजा घर में पूजा पाठ करते हैं। लेकिन आज हम आपको बताएँगे कि पूजा घर से जुड़ी क्या खास और रोचक बातें हैं। दोस्तों, पूजा घर का सिर्फ़ इतना ही महत्व नहीं होता घर में कि इससे आपको कहीं बाहर ना जाना पड़े। दरअसल पूजा घर घर में बनाने का उद्देश्य होता है कि इससे आपके घर में सकारात्मकता बनी रहे। माना जाता है जिस घर में पूजा घर ही ना हो, वहाँ नकारात्मकता बड़े आसानी से वहाँ के सदस्यों, जो परिवार वहाँ रह रहा है, परिवार के सदस्यों पर अपना प्रभाव डाल देती है। ऐसे में नकारात्मक प्रभाव से बचने के लिए और बिना वजह आपके कामों में रुकावटें ना आए, आपको असफलता ना झेलनी पड़े और बहुत सी अन्य परेशानियों से बचने के लिए घर में पूजा घर का होना बहुत ही ज़रूरी होता है। आम लोग केवल इतना ही जानते हैं कि पूजा घर में खंडित मूर्ति, किसी प्रकार का कूड़ा या इस्तेमाल ना हो रही वस्तुएँ नहीं रखनी चाहिए। लेकिन इसके अलावा और क्या पूजा घर में गलती हो सकती है जिसकी वजह से आपसे भगवान रुष्ट हो सकते हैं, इस बारे में हम इस वीडियो में अभी आगे बात करने वाले हैं। कई बार लोग पूजा घर में मृत लोगों या पूर्वजों की तस्वीर भी लगा देते हैं, क्योंकि वो पूर्वजों को भी बहुत पूज्य मानते थे। वास्तु के अनुसार तो घर के पूजा स्थल पर पूर्वजों की तस्वीर नहीं लगानी चाहिए। किसी भी जीवित सदस्य की तस्वीर भी उत्तर पूर्व, उत्तर या पूर्व इन तीनों दिशाओं में लगाई जा सकती है। यानी कि आपको उत्तर पूर्व दिशा में या उत्तर दिशा में या पूर्व दिशा में इनकी तस्वीर लगानी चाहिए। पूजा घर में मृत व्यक्तियों की तस्वीर नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि वास्तु के अनुसार मृत पूर्वजों की फ़ोटो दक्षिण पश्चिम दिशा दक्षिण दिशा या पश्चिम दिशा इन तीन दिशाओं में लगानी चाहिए, अन्य दिशा में नहीं लगानी चाहिए। वास्तु के अनुसार पूजा घर में पूर्वजों की तस्वीर रखने से घर में शांति नहीं रहती, इससे घर में नकारात्मक ऊर्जा बढ़ती है, इसलिए पूजा घर में पूर्वजों की तस्वीर नहीं लगाना चाहिए। इसलिए भूल कर भी ये भूल ना करें दोस्तों, ये गलती ना करें, अपने पूजा घर में किसी मृत व्यक्ति की तस्वीर या अपने पूर्वजों की तस्वीर ना लगाएँ, ये शास्त्रों की दृष्टि में अशुभ है। इससे आपकी पूजा बेकार होती है और घर परिवार पर संकट भी आते हैं।
कुछ लोग जो अपने मृत परिजनों को बेहद प्रेम करते हैं, वो उनके चले जाने के बाद उन्हें सम्मान देने के लिए मंदिर में उनकी तस्वीर लगाते हैं। लेकिन वास्तुशास्त्र के अनुसार ऐसा नहीं करना चाहिए। न केवल पूजा घर में अन्य मूर्तियों के साथ, बल्कि पूजा घर की दीवारों पर भी मृत परिजनों की तस्वीर नहीं होनी चाहिए। ऐसा माना जाता है कि ऐसा करने से देवी देवता क्रोधित हो जाते हैं और आपको आपकी पूजा का फल भी प्राप्त नहीं होता। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट्स में जरूर बताएँ। इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, हमें फेसबुक पेज पर फॉलो करें और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ रहे। जय माता दी।